Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का ऑडियो आर्टिकल स्क्रॉल वेबसाइट में प्रकाशित लेख Rajasthan ordinance on immunity for officials seems to violate Supreme Court rulings on corruption के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के राजव्यवस्था खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए लेख की शुरुआत करें। राजस्थान के अध्यादेश में मौजूद असहमतियाँ। शासन के गलियारे में एक कहावत है कि जिन पदों पर विवेकाधिकार का दायरा अधिक होता है, भ्रष्टाचार की गंगोत्री वहीं से अधिक बहती है। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि जिनके पास विवेकाधिकार अधिक हैं, उनके पास उत्तरदायित्व भी अधिक हों। कानून और नियम के प्रावधानों से उन्हें उतनी आज़ादी न मिल जाए कि मसला विशेषाधिकार का बन जाए और हमारी न्याय सम्मत और समतावादी समाज बनाने की पूरी की पूरी परिकल्पना धरी की धरी रह जाए। राजस्थान सरकार द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छप्पन और 190 में परिवर्तन के लिए लाया गया अध्यादेश अपने प्रावधानों से कुछ ऐसी ही मंशा प्रस्तुत करता हुआ नजर आ रहा है। आइए इस ऑडियो आर्टिकल के माध्यम से हम यह समझने की कोशिश करते हैं कि दंड विधियाँ राजस्थान संशोधन अध्यादेश 2017 के प्रावधानों ने किस तरह की न्यायिक विसंगतियों को बहस का मुद्दा बना दिया है। संविधान के अनुच्छेद 213 के अनुसार अगर राज्य के राज्यपाल को विधानमंडल की सत्रावसान की अवधि में ऐसा लगता है कि राज्य को किसी कानून की बहुत अधिक जरूरत है तो वह अस्थायी तौर पर राज्य में कानून लागू करने के लिए अध्यादेश का सहारा लेता है। ऐसे कानून अस्थायी से स्थायी तभी बनते हैं जब अध्यादेश लागू हो जाने की तिथि से छह महीने के अंतर्गत राज्य का विधानमंडल अपनी अपेक्षित सहमति प्रदान कर देता है। राजस्थान सरकार द्वारा लाया गया दंड विधियाँ राजस्थान संशोधन अध्यादेश 2017 अपने अस्थायी कानून से स्थायी कानून में बदल जाने की स्थिति से गुजर रहा है, जहाँ अध्यादेश के प्रावधानों ने सर्वसहमति की बजाय असहमति की स्थितियाँ पैदा कर दी हैं। राजस्थान विधानसभा के विपक्ष सहित लगभग सात संगठनों ने इस अध्यादेश पर अपनी असहमति दर्ज कराते हुए न्यायालय का रास्ता अख्तियार किया है। न्यायालय में दायर याचिकाओं की असहमति का बिंदु यह है कि राजस्थान सरकार द्वारा लागू किए गए अध्यादेश के प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 14 अर्थात विधि के समक्ष समानता और अनुच्छेद 19 यानी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लंघन करते हैं। इस अध्यादेश के तहत राजस्थान सरकार दंड प्रक्रिया संहिता 1973 में परिवर्तन करना चाहती है ताकि इस अधिनियम से संबंधित धारा एक सौ छप्पन और 190 के प्रावधान राजस्थान राज्य में अलग तरह से लागू हों।
दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छप्पन के अनुसार पुलिस को अपने अधिकार क्षेत्र में रहते हुए संज्ञेय अपराधों के लिए मजिस्ट्रेट की अनुमति के बिना प्राथमिक स्तर पर जांच करने का अधिकार है और धारा 190 के अनुसार मजिस्ट्रेट को पुलिस अथवा किसी व्यक्ति के शिकायत के आधार पर किसी व्यक्ति के खिलाफ प्राथमिक स्तर पर जांच करने का अधिकार प्राप्त है, भले ही व्यक्ति की हैसियत कुछ भी क्यों न हो। केंद्र के कानूनों में राज्य जब ऐसा परिवर्तन चाहता है कि राज्य में केंद्र का कानून संशोधित होकर लागू हो, तब संशोधित कानून लागू होने के लिए राज्य के विधानमंडल की सहमति के साथ केंद्र सरकार की सहमति की भी जरूरत होती है। चूंकि यह कानून अध्यादेश का स्वरूप ले चुका है, इसलिए इस अध्यादेश के मामले में अंतर्निहित है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इसके प्रावधानों पर मुहर लगाई है। इस तरह यह कानून राजनीतिक बहस का भी मुद्दा हो गया है कि विधायिका के सदस्यों की संख्या के लिहाज से मजबूत सरकारें विपक्ष को अनसुना कर निरंकुश व्यवहार करती हैं। Rajasthan सरकार के इस अध्यादेश के प्रावधानों की छानबीन करने की कोशिश करें तो वह तस्वीर उभर कर सामने आएगी, जिसकी वजह से इस अध्यादेश पर कठोर किस्म की असहमतियां व्यक्त की जा रही हैं। अध्यादेश के प्रावधानों के अनुसार किसी कार्यरत अथवा भूतपूर्व न्यायाधीश, मजिस्ट्रेट और लोक सेवकों पर अपने पदीय कर्तव्यों का निर्वहन करते समय किसी तरह की प्राथमिक जांच करने यानी केस दर्ज करने से संबंधित कार्यवाहियां तभी की जाएंगी जब सरकार की पूर्व मंजूरी मिल जाएगी। कहने का मतलब यह कि Rajasthan सरकार की सीमा क्षेत्र के अधीन दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छप्पन और 190 उस तरह से लागू नहीं होंगी जिस तरह से वह अन्य राज्यों में लागू होती हैं। इस मंजूरी की समय सीमा 180 दिन तय की गई है, जिसका मतलब यह है कि सरकार अगर चाहे तो किसी के खिलाफ केस दर्ज करने की मंजूरी देने के लिए लगभग छह महीने का समय ले सकती है। यदि मंजूरी प्राधिकारी 180 दिनों के भीतर अभियोजन मंजूरी जारी करने में असफल रहता है तो समय सीमा समाप्त होने के बाद दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छप्पन के अधीन मंजूरी स्वतः जारी हुई समझी जाएगी। लोक सेवक की अवधारणा की व्याख्या भ्रष्टाचार विरोधी कानून में की गई है, जिसके अनुसार मुख्यमंत्री से लेकर सारे मंत्रियों को भी लोक सेवक के तौर पर माना गया है। कहने का मतलब यह है कि इस अध्यादेश के माध्यम से Rajasthan के मुख्यमंत्री सहित सारे मंत्रियों को भी प्राथमिक जांच से उन्मुक्ति हासिल हो चुकी है। इसके साथ इस अध्यादेश में एक प्रावधान यह भी है कि कोई भी व्यक्ति ऐसे किसी न्यायाधीश, लोक सेवक या मजिस्ट्रेट जिसके विरुद्ध कोई कार्यवाही लंबित है, उसका नाम, पता या परिवार के ब्यौरे या फिर अन्य किसी भी तरह की विशिष्टताएं जो उसकी पहचान का प्रकटीकरण करे, किसी भी रीति से मुद्रित या प्रकाशित नहीं करेगा जब तक कि मंजूरी जारी नहीं की गई है। अगर कोई व्यक्ति इस प्रावधान का उल्लंघन करता है तो इसे संज्ञेय अपराध माना जाएगा, जिसके लिए दो वर्ष की जेल और कुछ दंड राशि भुगतान करने की सजा दी जा सकती है।
Rajasthan सरकार द्वारा लागू किया गया संशोधन अधिनियम अध्यादेश उपरोक्त प्रावधानों से भरा पड़ा है, जिस पर सरसरी निगाह डालने से लोक सेवकों के लिए संरक्षण के नाम पर सरकारी विशेषाधिकार, भ्रष्टाचार को दबा लेने के रास्ते और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर राज्य का सीधा हमला जैसी नकारात्मक प्रवृत्तियाँ साफ साफ दिखाई देती हैं। इस अध्यादेश की विषय वस्तु की प्रकृति इतिहास में मौजूद ऐसे ही कई तरह के मसलों की याद दिलाती है, जिन मसलों को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। सन उन्नीस से पहले संयुक्त सचिव के स्तर के अधिकारी पर लगे आरोपों की जाँच करने के लिए सरकार की अनुमति की जरूरत होती थी, जिसे एकल निर्देश के नाम से जाना जाता था। सन उन्नीस में सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की पीठ ने विनीत नारायण केस में फैसला सुनाते हुए एकल निर्देश से संबंधित सरकारी आदेश को अनुच्छेद 14 का उल्लंघन करार देते हुए खारिज कर दिया। ठीक इसी तरह का फैसला सन 2014 में पाँच जजों की संवैधानिक पीठ ने दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट अधिनियम से जुड़े एक प्रावधान के संबंध में सुनाया। इस प्रावधान के तहत भी संयुक्त सचिव स्तर के सिविल सेवकों पर लगे आरोपों की प्राथमिक जाँच करने के लिए सीबीआई को केंद्रीय सतर्कता आयोग की मंजूरी की जरूरत होती थी। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में ऐसे प्रावधानों को स्वैच्छिक आधार पर किया गया कृत्रिम वर्गीकरण बताया और अनुच्छेद 14 अर्थात विधि के समक्ष समता का उल्लंघन करार देते हुए खारिज कर दिया। इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने उन तर्कों को स्वीकार करने से इनकार कर दिया जिनका यह मानना होता है कि लोक सेवकों पर ऊल जुलूल तरह के आरोप लगातार लगाए जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी सार्वजनिक छवि तो खराब होती ही है, साथ में उन्हें मानसिक पीड़ा के दौर से भी गुजरना पड़ता है। इसलिए उन पर लगाए गए हर तरह के आरोपों को स्वीकार करना उचित नहीं है। साथ ही इस फैसले की न्यायिक विषय वस्तु का जज्बा इस ओर इशारा करती है कि भ्रष्टाचार से लड़ने और भ्रष्टाचार से संबंधित आरोपों का सत्यापन बिना प्राथमिक जाँच की प्रक्रिया के संभव नहीं है। अतः ऐसा कोई भी कानून जो प्राथमिक जाँच से संबंधित अधिकार को किसी भी तरह से बाधित करने की कोशिश करता है, वह अपनी प्रकृति में न्याय संगत नहीं है। इतिहास में इस तरह के न्यायिक निर्णय की विषय वस्तु और फैसले मौजूद होने के बावजूद Rajasthan सरकार द्वारा लाया गया अध्यादेश मूलतः Rajasthan सरकार की अपने विवेकाधिकारों का गलत तरह से उपयोग करना दर्शाता है। जब न्यायालय ने पहले ही यह बात घोषित कर दी है कि किसी भी तरह के अधिकारियों और लोक सेवकों के लिए अलग तरह के मानदंडों को बनाने की जरूरत नहीं है, उसके बाद भी अलग मानदंड बनाने की कोशिश करना न्यायिक आदेशों की अवहेलना का उदाहरण प्रस्तुत करता है।
इस संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए निर्णयों की मंशा यह है कि राज्य अपने विधानों से उन अवरोधों को समाप्त करने की कोशिश करे जिनकी वजह से भ्रष्टाचार से लड़ने में राज्य की संस्थाओं को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। Rajasthan सरकार के इस अध्यादेश पर अभिव्यक्ति की आज़ादी पर पाबंदी लगाने का भी आरोप है। प्रेस और मीडिया की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का संरक्षण संविधान करता है। इस अध्यादेश का प्रावधान जैसे ही यह कहता है कि उस लोक सेवक की पहचान उजागर करना अपराध माना जाएगा जिस पर आरोप लगाए जा रहे हैं, वैसे ही जनहित में सूचनाओं के प्रसार के लिए बनी मीडिया की अभिव्यक्ति पर पाबंदी लग जाती है। काल के ग्रास में मौजूद 2G spectrum जैसे घोटालों का उदाहरण हमारे सामने है। जब तक इस तरह के घोटाले में संलिप्त व्यक्तियों के कामों की मीडिया में छानबीन नहीं की जाती, तब तक 2G जैसा भ्रष्टाचार का बड़ा घोटाला उजागर नहीं होता। केवल यही मामला नहीं, बल्कि ऐसे तमाम मामले हैं जो भ्रष्टाचार में संलिप्त व्यक्तियों की कार्यवाहियों के छानबीन के ज़रिए मीडिया की भ्रष्टाचार उजागर करने में भूमिका दिखाता है। इस अध्यादेश में 180 दिनों की सीमा के भीतर मंजूरी न मिलने के बाद स्वतः मंजूरी मिल जाने के प्रावधानों से उन आलोचनाओं को संतुलित करने की कोशिश की गई है, जो इस अध्यादेश के प्रावधानों से भ्रष्ट लोक सेवकों को संरक्षण प्रदान करते हैं। लेकिन 180 दिनों की समय सीमा इतनी ज़्यादा है कि कोई भी सरकारी अधिकारी या लोक सेवक इतने समय में खुद से संबंधित भ्रष्टाचार के साक्ष्यों की मौजूदगी को समाप्त करने की कोशिश कर सकता है। यहाँ यह बात भी महत्वपूर्ण है कि पहले से ही संविधान के अनुच्छेद 311 के माध्यम से केंद्र और राज्य के लोक सेवकों को अपने खिलाफ किसी भी तरह की अनुशासनात्मक कार्यवाही से संबंधित जानकारी को हासिल करने का अधिकार प्राप्त है। साथ ही केंद्र और राज्य के लोक सेवकों को यह भी अधिकार प्राप्त है कि उनके खिलाफ किसी भी तरह के दंड का आरोपण तभी किया जाएगा जब उन्हें अपनी बात रखने का पर्याप्त अवसर दिया जा चुका होगा। सरदार पटेल की मंशा से संविधान में शामिल किया गया यह उपबंध लोक सेवकों को उनके विवेकाधिकार के उपयोग के लिए पूरी आज़ादी देता है, ताकि उन्हें अपने काम को करते हुए किसी भी प्रकार के बाहरी दबाव का सामना न करना पड़े। दूसरे प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट ने अनुच्छेद 311 पर चर्चा करते हुए भ्रष्ट लोक सेवकों के द्वारा इस उपबंध के दुरुपयोग के कई उदाहरणों को स्वीकार किया है। यह सारे विमर्श इस बात की ओर इशारा करते हैं कि संविधान ने पहले से ही लोक सेवकों को बाहरी दबाव के बिना काम करने के लिए पर्याप्त संरक्षण दिया है। जब भी न्यायिक संस्थाओं को इस संरक्षण की मौजूदगी ज़्यादा लगी है, न्यायिक संस्थाओं ने उस संरक्षण को खारिज करते हुए उस प्रकृति को अभिव्यक्त किया है जो भ्रष्टाचार की लड़ाई में अवरोध की तरह काम करती हैं। इस लिहाज से Rajasthan सरकार द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता में परिवर्तन को लेकर लागू किए गए अध्यादेश में वे तमाम तरह की असहमतियाँ हैं जो भारतीय संविधान और न्यायिक निर्णयों के विधान के विरुद्ध जाती हैं।
इस लिहाज से Rajasthan सरकार द्वारा जारी अध्यादेश में तमाम तरह की असहमतियाँ हैं, जो भारतीय संविधान और न्यायिक निर्णयों के विधान के विरुद्ध जाती हैं। आइए अब नोट करें आज का सवाल। सवाल है, दंड विधियाँ Rajasthan संशोधन अध्यादेश 2017 के उन प्रावधानों का वर्णन कीजिए जिनकी विषय वस्तु की प्रकृति को सुप्रीम कोर्ट द्वारा पहले भी खारिज किया जा चुका है।